इंग्लिश स्पीकिंग कोर्स के Day 77 में आज एक बार फिर से हम सेंटेंसेस को करेक्ट करने वाले हैं। पहला सेंटेंस आपके सामने, मेरा भाई अब तक होमवर्क कर चुका होगा। कैसे बोला गया है sentence? My brother will have done the homework till now. बताइए क्या मिस्टेक है इस सेंटेंस में? जब भी आपको किसी सेंटेंस में लिखा हुआ दिखता है या आपको बोलना होता है चुका होगा, चुकी होगी, चुके होंगे, लिया होगा, दिया होगा, आया होगा, उठा होगा, बैठा होगा, रोया होगा, सोया होगा, तुरंत आपके दिमाग में आता है फ्यूचर का परफेक्ट टेंस जिसमें हम विल हैव का यूज करते हैं। लेकिन क्या ये सेंटेंस फ्यूचर में है? मेरा भाई अब तक होमवर्क कर चुका होगा। होमवर्क करने का जो काम है, ये जो काम है ये तो हो चुका होगा। तो ऐसा तो नहीं कहा कि मेरा भाई शाम तक होमवर्क कर चुका होगा या कल सुबह तक होमवर्क कर चुका होगा। तो ये सेंटेंस तो फ्यूचर में है ही नहीं। तो जब मैंने आपको टेंस पढ़ाया था तो मैंने आपको क्या बताया था? ऐसे केसेस में विल हैव की जगह पे आपको यूज करना होगा would have. My brother would have done the homework till now. अब एक और चीज है यहां पर, तक के लिए यहां पर यूज किया गया है टिल। प्रेपोजिशंस की वीडियो में मैंने आपको तक के लिए अलग-अलग विकल्प बताए थे। ध्यान से सोचिए, क्या टिल का यूज यहां पर सही है? यूं तो मैंने आपको तक के लिए अलग-अलग क्या विकल्प बताए थे, टिल, अनटिल, अप टू या बाय। और मैंने आपको प्रेपोजिशंस की इस वीडियो में बताया था कि क्यों इस जगह पे टिल, अनटिल या अप टू का यूज नहीं होगा, बल्कि क्या यूज होगा, बाय। ये सेंटेंस बिल्कुल सही तब है जब इस सेंटेंस को कैसे बोला जाए या लिखा जाए। My brother would have done the homework by now. Next sentence, उसे जेल भेज दिया जाना चाहिए था। कैसे बोला गया है? He should be sent to jail. बताइए क्या मिस्टेक है? अगर इस सेंटेंस में था नहीं होता, सिर्फ इतना होता, उसे जेल भेज दिया जाना चाहिए, तो पैसिव वॉइस का ये सेंटेंस है। शुड यहां पर आपकी ऑक्सिलरी मॉडल वर्ब है। पैसिव वॉइस में शुड के साथ में बी यूज होता है। He should be sent to jail, तब ये सेंटेंस बिल्कुल सही था। लेकिन इस सेंटेंस में पास्ट की बात हो रही है, उसे जेल भेज दिया जाना चाहिए था। ऐसे केस में शुड बी का यूज नहीं करते, पास्ट में किसका यूज करते हैं? शुड हैव बीन का। He should have been sent to jail. अगला सेंटेंस, काश मैं डॉक्टर बन गया होता। I wish I would become a doctor. बताइए क्या मिस्टेक दिख रही है आपको? काश के वीडियो में मैंने आपको बताया था आई विश का यूज करना, ठीक है, ये तो सिंपल है। अलग-अलग फॉर्मेशंस बताए थे आपको। बन गया होता यानी बन चुका होता, डॉक्टर बन गया होता, बॉक्सर बन गया होता, सिंगर बन गया होता, इस तरह में, इस तरह के सेंटेंसेस में क्या यूज होता है? वुड हैव।
I wish I would have become a doctor. ये तो सिंपल है, ठीक है। शायद रवि अब तक निकल चुका हो। आपके सामने सेंटेंस है Ravi will be left by now. बताइए क्या मिस्टेक दिख रही है? ये सेंटेंस मैंने आपको कब बताया था? ये सेंटेंस मैंने आपको बताया था मॉडल वर्ब्स में। शायद रवि अब तक निकल चुका हो, यानी कि शायद रवि अब तक निकल चुका होगा। बात एक ही है, क्यों? दोनों सेंटेंस में से किसी को भी बोल लो आप, शायद रवि अब तक निकल चुका हो या फिर शायद रवि अब तक निकल चुका होगा, बात तो एक ही हुई, ठीक है। अब एक पॉइंट है, चुका होगा, चुकी होगी, चुके होगे के केस में आप क्या यूज करते हो फ्यूचर परफेक्ट टेंस में? विल हैव, तो बी तो कभी आएगा नहीं, हैव। दूसरा पॉइंट, ये सेंटेंस फ्यूचर में तो नहीं है, मैं क्या कह रहा हूं, शायद रवि अब तक निकल चुका होगा, तो अब तक तो निकल चुका होगा, निकलने का काम कर चुका होगा। जैसे मैंने पिछली स्लाइड में भी एक सेंटेंस दिया, विल नहीं, क्या यूज होगा, वुड। एक बात तो ये हो गई, Ravi would have left by now. लेकिन जब हम शायद कह देते हैं तो शायद के लिए वुड की जगह पे क्या यूज करना बेहतर विकल्प है, मे या फिर might. Ravi may have left by now या फिर Ravi might have left by now. Next sentence, ये काम मुझसे मत करवाना, don't make me to do this work. बताइए क्या मिस्टेक है? ये काम मुझसे मत करवाना, ये सेंटेंस पॉजिटिव वर्ब का सेंटेंस है। पॉजिटिव वर्ब की वीडियो में आपने इस तरह के सेंटेंसेस देखे, आपने उस वीडियो में देखा था, समझा था कि मेक जो कि as a causative verb sentence में आती है, उसके बाद जो भी नाउन या ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन आता है, ये तो एक ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन है, नाउन भी हो सकता था। मान लीजिए मैं सेंटेंस कहता ये काम राहुल से मत करवाना, डोंट मेक राहुल, तो राहुल तो एक नाउन है, तो जो भी नाउन या ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन आता है उसके तुरंत बाद सेकेंडरी वर्ब आती है, टू का यूज नहीं करते। तो आइडियली ये सेंटेंस कैसे होना चाहिए, don't make me do this work. और दूसरी चीज आपने क्या देखी थी कि मेक की जगह पे आप गेट का यूज कर सकते हैं, लेकिन फिर ऐसे केस में आपको नाउन या ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन के तुरंत बाद टू का यूज करना पड़ता है। तो दो तरीके से सेंटेंस को बोल सकते हैं, मेक के साथ कैसे, don't make me do this work, get के साथ कैसे, don't get me to do this work. Next, मुझे पता लगाने दो कि वो कौन है, let me find out who are they. बताइए क्या मिस्टेक है? इस सेंटेंस में मैं आपसे कुछ पूछ थोड़ी रहा हूं कि वो कौन है, तो फिर यहां पर क्वेश्चन मार्क क्यों आया? नहीं आना चाहिए, फुल स्टॉप। और चूंकि यहां पर कोई क्वेश्चन नहीं है, बल्कि मैं तो आपको बता रहा हूं कि मुझे पता लगाने दो वो कौन है, मुझे पता लगाने दो, let me find out.
कि वो कौन है। अब की के लिए यहाँ पर दैट का यूज़ क्यों नहीं हुआ? क्योंकि उसके नेक्स्ट क्लॉज में एक डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर आ गया हु. ऐसे केस में दैट का यूज़ होता ही नहीं है। ये बात भी मैंने कंजंक्शंस में आपको बताई है। और चूँकि यहाँ पर ये क्वेश्चन नहीं है, ऐसे केस में दे का यूज़ are से पहले होगा। Who they are, let me find out who they are. अगला सेंटेंस, तुमने मुझे वहाँ कभी नहीं जाने दिया। You let me never went there. ये सेंटेंस दिख रहा है आपको, बताइए क्या मिस्टेक है? ये सेंटेंस किस तरह का है? जाने दिया। जब भी सब्जेक्ट किसी दूसरे व्यक्ति को किसी काम को करने देता है, नहीं करने देता है, तो ऐसा सेंटेंस लेट का होता है। लेट के वीडियो में बताया आपको, ये as a main verb use होती है सेंटेंस में। सेंटेंस की मेन वर्ब है let. Past indefinite tense में सेंटेंस है आया गया उठा बैठा, ये लेट की सेकंड फॉर्म है, क्योंकि लेट की सेकंड और थर्ड फॉर्म भी लेट होती है, ये तो ठीक है। दूसरा पॉइंट ये है कि जो भी सेकेंडरी वर्ब सेंटेंस में होती है, जाने देना, देखिए किसी काम को करने देना के लिए लेट, लेकिन जाना उसके लिए जो भी वर्ब होती है सेकेंडरी, उसकी हमेशा फर्स्ट फॉर्म का यूज होता है। और एक इंपॉर्टेंट चीज और है यहाँ पर, नेवर का यूज सेंटेंस में जो भी मेन वर्ब है उससे तुरंत पहले कर दिया जाता है। You never let me go there, इस तरह से ये सेंटेंस होगा बिल्कुल सही। You never let me go there, तुमने मुझे वहाँ कभी नहीं जाने दिया। नेक्स्ट, मुझे कभी वहाँ जाने नहीं दिया गया। I never let go there. Correct करिए इस सेंटेंस को। इस सेंटेंस में, इस सेंटेंस में थोड़ा सा फर्क देखिए। यहाँ पर क्या, तुमने मुझे वहाँ कभी नहीं जाने दिया, सब्जेक्ट हो तुम, ऑब्जेक्ट हूँ मैं। लेकिन इस केस में देखिए, मुझे कभी वहाँ जाने नहीं दिया गया, किसने नहीं जाने दिया नहीं बताया, तो कुछ सेंस ऐसे ही आ रहा है ना, मुझे कभी वहाँ जाने नहीं दिया गया किसी के द्वारा, तो ये पैसिव वॉइस का सेंटेंस है, जबकि ये तो एक्टिव वॉइस में था। पैसिव वॉइस में पास्ट इंडेफिनिट टेंस का सेंटेंस है, आया गया उठा बैठा रोया सोया हंसा जागा। ऐसे में पास्ट इंडेफिनिट टेंस के पैसिव वॉइस में वॉज हेल्पिंग वर्ब का यूज होता है। I was never let go there. अब ये सेंटेंस हो गया बिल्कुल सही। और एक चीज इन दोनों सेंटेंसेस में की जा सकती है, लेट का मतलब एक्चुअल में होता क्या है, मतलब किसी को कुछ ना करने देना या करने देना, मतलब उसको अलाउ करना। तो लेट की जगह पे अलाउ के साथ भी सेंटेंस को बना सकते हैं। कैसे बना सकते हैं? तुमने मुझे वहाँ कभी नहीं जाने दिया, you never allowed me to go there. तो ये वाला जो सेंटेंस है, तुमने मुझे वहाँ कभी नहीं जाने दिया, इसको दो तरीके से बना सकते हैं। You never let me go there पहला तरीका, दूसरा तरीका you never allowed me to go there. ठीक है, दूसरा ये जो सेंटेंस है, मुझे वहाँ, मुझे कभी वहाँ जाने नहीं दिया गया, I was never let go there, या फिर I was never allowed, never के बाद अलाउड टू गो देयर।
तो ये भी दूसरा तरीका हो गया। कुल मिला के आप ये देख रहे हैं कि या तो लेट का यूज़ कर रहे हैं या फिर अलाउड टू का यूज़ हो रहा है। यहाँ पर भी देखिए लेट की जगह पे अलाउड टू यूज़ हो रहा है। अब देखिए आपके सामने दो सेंटेंस हैं, दोनों सेंटेंस लगभग एक जैसे ही हैं। अगर मैं प्रधानमंत्री होता तो कल, कौन सा वाला कल? आने वाला, तो कल की मीटिंग में नहीं जाता। एक तो ये सेंटेंस हुआ, और दूसरा, अगर मैं प्रधानमंत्री होता तो कल, यानी बीते हुए कल की बात हो रही है, यस्टरडे, कल की मीटिंग में नहीं जाता। ये दो सेंटेंस दिखने में बिल्कुल एक जैसे हैं, बस जब आप इन्हें बोलेंगे तो एक आने वाले कल को बोल रहा है और एक बीते हुए कल की बात कर रहा है। इन दोनों सेंटेंसेस को इंग्लिश में कैसे बनाया गया है? पहला वाला सेंटेंस, अगर मैं प्रधानमंत्री होता तो आने वाले कल की मीटिंग में नहीं जाता। If I was the PM I would not attend tomorrow's meeting. और अगर मैं प्रधानमंत्री होता तो बीते हुए कल की मीटिंग में नहीं जाता। If I were the PM I would not attend yesterday's meeting. तो बीते हुए कल के लिए यस्टरडे, आने वाले कल के लिए टुमारो, सिर्फ ये फर्क है सेंटेंस में और थोड़ा सा यहाँ पर फर्क है वॉज की जगह पे वर। अब आपको पहचानना है कि इन सेंटेंसेस में क्या मिस्टेक है। सबसे पहले इन दोनों सेंटेंसेस के फर्क को समझना जरूरी है। इन दोनों सेंटेंसेस में कॉमन क्या बात है कि मैं प्रधानमंत्री हूं नहीं, मैं सिर्फ ये कह रहा हूं कि अगर मैं होता तो। एक तो ये बात हो गई, तो कंडीशन है यहां पर दी गई कि अगर ऐसा होता तो, इसीलिए ये क्या है, कंडीशनल सेंटेंस है दोनों, और कंडीशनल सेंटेंसेस के वीडियो में आपने पढ़े भी हैं। लेकिन दोनों में थोड़ा सा फर्क क्या है? पहले सेंटेंस में मैं कह रहा हूं कि अगर मैं प्रधानमंत्री होता तो कल की मीटिंग में नहीं जाता, जो कि आएगा जो कल। ऐसा हो सकता है कि मुझे आज शाम को ही प्रधानमंत्री बना दिया जाए और तब मैं कल की मीटिंग में ना जाऊं, ये तो पॉसिबल है ना। मैं यही तो कह रहा हूं कि अगर मैं प्रधानमंत्री होता तो मैं तो कल की मीटिंग में नहीं जाता, और वो कल है आने वाला कल। तो ये पॉसिबल है कि मुझे प्रधानमंत्री बनाया जा सकता है, ये पॉसिबल है ना। तो पॉसिबल, जब भी कोई स्टेटमेंट पॉसिबल हो, ऐसा सेंटेंस होता है टाइप टू का। और अब ये सेंटेंस देखिए, इस सेंटेंस में मैं कह रहा हूं अगर मैं प्रधानमंत्री होता तो बीते हुए कल की मीटिंग में नहीं जाता, जो मीटिंग कल हुई थी उसमें मैं नहीं जाता अगर मैं प्रधानमंत्री होता। पर ये तो बीत गया ना, अभी भी अगर मुझे प्रधानमंत्री बना भी दिया जाए तो क्या ये चीज को बदल पाऊंगा मैं? इस बारे में कुछ स्टेटमेंट के बारे में मैं कुछ कर सकता हूं? अब नहीं कर सकता हूं, क्योंकि ये तो बीत गया, कल की मीटिंग तो हो चुकी। तो ये तो इम्पॉसिबल ही सेंटेंस है, बस एक हाइपोथेटिकल केस है, एक सोच है, बता रहा हूं मैं आपको कि अगर मैं होता तो नहीं जाता, लेकिन अब तो पॉसिबल ही नहीं है ना कि मुझे बना भी दोगे तब भी कुछ नहीं हो सकता। तो हाइपोथेटिकल केस है जिसे हम कह सकते हैं इम्पॉसिबल टू हैपन।
तो जो इम्पॉसिबल केसेस होते हैं, ये आते हैं टाइप थ्री के सेंटेंस कंडीशनल। आपने ये कंडीशनल सेंटेंसेस में पढ़े हैं। तो जब भी कोई ऐसी कंडीशन दी जाए जो अभी भी संभव हो, जिसे अगर कर दिया जाए तो उसका रिजल्ट अभी भी पॉसिबल हो, टाइप टू का सेंटेंस, ऐसे में इफ वाले क्लॉज में वॉज नहीं, हमेशा वर का यूज किया जाता है, चाहे सब्जेक्ट कोई सा भी हो। और जो सेकंड वाला क्लॉज है उसमें वुड का यूज करते हैं। तो अब ये सेंटेंस बिल्कुल सही हो गया, if I were the PM I would not attend tomorrow's meeting. और ये जो दूसरा वाला सेंटेंस है, टाइप थ्री का सेंटेंस, इसमें हमेशा इफ वाले क्लॉज में हैड बीन का यूज होता है। ये बात अलग है कि कॉन्वर्सेशंस में वर का यूज भी करना बड़ा कॉमन है, लेकिन आइडली ग्रामेटिकली हैड बीन का यूज होता है। और जो दूसरा वाला क्लॉज है उसमें वुड नहीं, वुड हैव का यूज होता है, तो वुड नॉट हैव, और उसके बाद अटेंड नहीं, क्या यूज होगा, अटेंडेड। अब ये सेंटेंस बन गया बिल्कुल सही, if I had been the PM I would not have attended yesterday's meeting. तो आपने देखा कि कितना कमाल का कॉन्सेप्ट होता है कंडीशनल सेंटेंसेस का, कितना छोटा सा डिफरेंस है सेंटेंसेस में जब बोल रहे हैं हम। एक में हम उस चीज़ के बारे में बोल रहे हैं जो आने वाला भविष्य है, यानी उसमें पॉसिबिलिटी है, और एक में हम उस चीज़ के बारे में बात कर रहे हैं जो कि अब वापस हो ही नहीं सकता क्योंकि वो तो बीता हुआ कल है। तो आज के इस वीडियो में हमने पिछले वीडियो की तरह ही सेंटेंसेस को करेक्ट किया है, लेकिन मुझे उम्मीद है कुछ चीज़ें आपने नई सीखी होंगी, और ऐसा भी हो सकता है कि कुछ कॉन्सेप्ट जो आपने पढ़े हुए हैं लेकिन उनका रिवीजन हो गया, कहीं ना कहीं वो थोड़ा मिस हो रहे थे, उनका रिवीजन हो गया। तो फिलहाल आज के इस वीडियो में यहीं तक। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा, कमेंट्स में बताइएगा कैसा लगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।